राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी ट्रेडर और जो ट्रेड Trading सीखने की इच्छा रखते हैं आपके इस परिवार ग्रीन मार्केट पर। दोस्तों, यह जो वीडियो मैं बना रहा हूँ यह एक dailyanalysis वीडियो है और इसमें हम लोग जानेंगे कि कल मार्केट का रास्ता किस ओर मुड़ने वाला है। तो दोस्तों, बिना समय गंवाए चलिए हम लोग चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पे। तो दोस्तों, बैंक निफ्टी में जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट्स और resistance है उसको मैंने पहले ही मार्क कर रखा है ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि मार्केट आज कहाँ पे क्लोजिंग दी है और आगे क्या होने वाला है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों कि ये जो मार्किंग है, ये जो आज कैंडल क्लोजिंग दी है यहाँ पे, ये 18,303 के आसपास है, ठीक है। इसके जस्ट ऊपर में 18,344-45 के आसपास में एक resistance लेवल है दोस्तों, जो कि आप यहाँ पे देखोगे तो पहले इस पर बहुत बार यहाँ पे मार्केट जा चुकी है। इस साइड आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट यहाँ पे बहुत बार जा चुकी है, मतलब इसको टेस्ट कर चुकी है। तो बहुत थोड़ी संभावना है कि ये मार्केट एक आध बार और यहाँ पे resistance का काम करेगा और उसके बाद मार्केट इसको तोड़ के और यहाँ से सपोर्ट लेके सीधा ऊपर की ओर जाएगा। और फिर दूसरा जो सबसे बड़ा resistance बनने वाला है, ये एरिया बनने वाला 18,440, ठीक है दोस्तों। फिर नीचे साइड अगर मार्केट आती है, ठीक है, अगर मार्केट नीचे साइड आती है तो यहाँ से मार्केट आने के बाद ये जो सपोर्ट लेवल बन रहा है यहाँ पे 18,200 पे, ठीक है, यहाँ पे आने के बाद हो सकता है मार्केट इस साइड घूम जाए दोस्तों, क्योंकि ये मार्केट भी, ये जो जोन है दोस्तों, ये जो जोन है आप देख सकते हो 18,200 का काफ़ी बार टेस्ट हो चुका है, तो इसमें भी कुछ खास दम नहीं है, ठीक है। अगर मार्केट अचानक से बेरिश हो जाता है, अचानक से बेरिश हो जाता है और मार्केट इसको तोड़ देता है, तो दोस्तों नीचे आने के बाद मार्केट फिर से टेस्ट करने के लिए ऊपर जाएगा और यहाँ से जब नीचे आना शुरू करेगा तो हम लोग इसको डायरेक्ट 18,080 तक हम लोग इसको होल्ड करेंगे और यहाँ तक हम लोग प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि हम लोगों को कैसे इस पे कल ट्रेड करना होगा उसको हम लोग समझते हैं। मान के चलिए दोस्तों कि कल मार्केट खुलती है इस आसपास, ठीक है, इस आसपास खुलती है अगर इक्वल में, तो आपको क्या करना होगा, थोड़ा देर आपको यहाँ पे होल्ड करना है कि मार्केट इस जोन में जाए, ठीक है, और इस जोन में जाए और यहाँ से मार्केट टकरा के नीचे आना शुरू हो तो हम लोग आराम से पुट की साइड जाएँगे। किधर जाएँगे, पुट साइड जाएँगे और जो भी प्रॉफिट बुक होगा इस लाइन तक, मतलब 18,200 के आसपास तक हम लोग प्रॉफिट बुक करेंगे। और यदि दोस्तों मार्केट अगर कल इस आसपास खुल के और मार्केट नीचे आना शुरू करती है तो हम लोग इसको अचानक से इसमें बेयरिश नहीं होंगे और यहाँ आने के बाद जब मार्केट उठना शुरू करेगा तो यहाँ से हम लोग कॉल साइड जा सकते हैं, ठीक है, ये तो हो गया एक क्लोज व्यू कि यहाँ तक संभावना है कि ऐसा काम करे। लेकिन दोस्तों अगर मार्केट निफ्टी में अगर ये लेवल तोड़ के, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से उठना स्टार्ट करता है, तब हम लोग इसको कॉल साइड एंट्री लेंगे और ऊपर की ओर भागेंगे, सीधा 18,440 तक हम लोग जाएँगे और प्रॉफिट बुक करेंगे। वही चीज़ अगर इधर नीचे साइड होती है कि मार्केट इस आसपास खुलती है और इसको तोड़ के नीचे चली जाती है और वापस मार्केट इधर आके नीचे जाना शुरू करती है, तो हम लोग यहाँ से पुट, पुट साइड जाएँगे, ठीक है, पुट साइड जाएँगे और 18,080 तक हम लोग प्रॉफिट बुक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात आपको समझ में आ गई दोस्तों कि इसमें हमको कैसे एंट्री लेना है और कब लेना है। बस कोशिश करना है दोस्तों कि अचानक से खुलते के साथ बुलिश ना हो, क्योंकि आज मार्केट बहुत ज़्यादा निफ्टी, निफ्टी का जो लेवल था आज सपोर्ट resistance का काम था 300 पे, देख सकते हैं आप यहाँ पे कितना बार मार्केट टाइम स्पेंड किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट बुलिश बनी हुई है क्योंकि देख सकते हैं आप मार्केट आज खुली थी इस आसपास में, यहाँ पे मार्केट खुली थी और यहाँ से जो उठी दोबारा नीचे आने का नाम ली नहीं है, ठीक है। तो निफ्टी काफ़ी बुलिश बनी हुई है और इसकी, इसका जो पीसीआर डेटा भी था बहुत स्ट्रांग था, इसलिए मार्केट आज नीचे आया नहीं। तो कोशिश करेंगे कल भी हम लोग देखेंगे कि कल भी मार्केट किधर खुलती है और वही हिसाब से हम लोग एंट्री लेंगे। अब हम लोग आते हैं बैंक निफ्टी में। तो दोस्तों बैंक निफ्टी में जो थोड़ा मार्केट फंसा हुआ है, आप देख सकते हो कि मुझे इसमें मजबूरन जो है सो दो दो स्ट्रॉन्गेस्ट, दो दो तीन तीन resistance बनाना पड़ा है और तीन तीन सपोर्ट बनाना पड़ा है। तो क्योंकि दोस्तों देखिए अभी जो मार्केट है ना बैंक निफ्टी में, ये वाली जोन, ये, ये जो जोन है, ये जोन बहुत गंदा तरीके से मार्केट को फंसा के रखा है दोस्तों, क्योंकि ये मार्केट ना ये जोन से बाहर निकल ही नहीं पा रही। देख सकते हो आप 12 तारीख से यहाँ पे देख सकते हो 12 तारीख से ये जो मार्केट फंसी हुई है, आज चौबीस बाईस तारीख हो, हो गया है, अभी तक मार्केट उसी का उसी तरह फंसा हुआ है। अब क्या कर सकते हैं, तो ऐसा जगह में ना कभी ट्रै-, ट्रैप होने का ज़्यादा चांस होता है। ऐसा जगह पे ना दोस्तों को हम लोगों को ना हमेशा ट्रेड लेने से बचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे भी ना फंसने का ज़्यादा चांस होता है। इस एरिया में हम लोग फंस सकते हैं और हमारा जो है सो प्रॉफिट कभी हो ही नहीं सकता। तो छोटा-छोटा अगर आप प्रॉफिट करना चाहो, स्कैल्पिंग करना चाहो तो स्कैल्पिंग करके आप प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन क्या यार, मतलब कि क्या ज़रूरी है कि आप रोज़ रोज़ ट्रेड लो, जब क्लियर व्यू आएगा तो हम लोग ट्रेड लेंगे। क्योंकि आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ एकदम नज़दीक नज़दीक में ना, इसमें ना देखो यहाँ पे resistance है लगभग चवालीस हज़ार पे, ठीक है, resistance है। इसके ठीक 200 पॉइंट ऊपर एक दूसरा resistance है और इसके फिर 400 पॉइंट ऊपर भयानक वाला resistance है, ठीक है। तो ये जो लेवल है ना दोस्तों चवालीस हज़ार का, ये आप देख सकते हो कितना बार टेस्ट हो चुका है।
बहुत ज़्यादा संभावना है कि कल मार्केट अगर खुले, अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग हो जाए, इस आसपास खुले, तो इसको तोड़ के अगर मार्केट यहाँ वापस आके अगर यहाँ पे फिर से टकरा के ऊपर जाना शुरू करता है, ठीक है, तो हम लोग एकदम सेफली कॉल सेट जाएंगे। लेकिन हम लोग ज़्यादा होल्ड नहीं कर सकते हैं। आप ज़्यादा ज़्यादा पचास से साठ पॉइंट के लिए जो है सो ज़्यादा ज़्यादा आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, ठीक है। उससे ज़्यादा करोगे तो फिर ऊपर से जो चवालीस हज़ार दो सौ का है यहाँ पे आप ट्रैप हो जाओगे, ठीक है। तो बैंक निफ्टी में मार्केट बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, इसमें शॉर्ट पोजीशन के लिए आप ले सकते हो ट्रेड। उसी तरह से अगर कल मार्केट खुलती है इस आसपास, ठीक है, और नीचे आना शुरू करती है, ठीक है, तो यहाँ से अगर ऊपर जाती है तो आप आराम से कॉल साइड जाएंगे, ठीक है। तैंतालीस हज़ार सात सौ का कॉल साइड आप जा सकते हो और आप बुकिंग कर सकते हो, लगभग वही चवालीस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो जो भी इसमें बनेगा। और अगर मार्केट नीचे आए, इसको भी तोड़ दे, नीचे आए और नीचे जाना शुरू कर दे, तो आप फिर पुट साइड जाओगे, एंट्री लोगे और पुट साइड के लिए आप एंट्री लोगे। और मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, बैंक निफ्टी बहुत ज़्यादा फंसी हुई है, तो कृपया करके इसमें ना ज़्यादा ओवर ट्रेड ना करें या फिर ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट के चक्कर में ना रहें अभी, जब तक इसमें क्लियर पूरा बने नहीं, ठीक है। तो आप पुट साइड पे जाओगे तो ज़्यादा से ज़्यादा पचास साठ पॉइंट के लिए आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, ठीक है। और अगर नहीं समझ में आए तो प्लीज़ इसको छोड़ दीजिएगा, कोई हकबकी नहीं है कि आप अभी ये ट्रेड ले लो, कल नहीं कमाओगे तो कुछ बिगड़ नहीं जाएगा। मार्केट हमेशा रहने वाला है और आगे भी रहेगा। जब तक क्लियर व्यू नहीं मिलता है हम लोग ज़्यादा ट्रेड नहीं लेंगे और सेफ सेफ मतलब खेलने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जानते हो दोस्तों पैसा आज भी रहेगा, कल भी रहेगा, परसों भी रहेगा। अगर आप आज हार जाओगे तो फिर कल कैसे आप उसको यूज करोगे, है ना। तो सारा पैसा वाइप आउट करने से अच्छा है कि आप उसको बचा बचा के चलो और जब आपके जोन में मार्केट आए तभी आप ट्रेड लो, है ना। इसमें एक चीज़ और मैं आप सबों को बता दूंगा बाद में, आज तो मैं नहीं बता पाऊंगा, आज थोड़ा वीडियो लंबा नहीं करना है मेरे को। आज ये पहला दूसरा वीडियो है, सॉरी मतलब पहला ये मेरा एनालिसिस वीडियो है। आप इसको देख के बताना कि ये वीडियो कैसा बना हुआ है, तभी मैं उसमें और भी चीज़ें जोड़ूंगा, अगर इतना आपको ज़्यादा नहीं लगे तो, है ना। तो देखिए दोस्तों, ये तो क्लियर हो गया कि मार्केट अगर इस साइड खुलता है, ठीक है, यहाँ से टकरा के अगर ऊपर जाना शुरू करता है तो आप यहाँ से बुलिश हो सकते हो, ठीक है, बुलिश हो सकते हो यहाँ पे आप। और अगर मार्केट यहाँ से नीचे आना शुरू करता है तो आप इधर से पुट साइड जा सकते हो, ठीक है। और वही चीज़ अगर मार्केट यहाँ से ऊपर निकलना शुरू करता है तो कॉल साइड ले, लेकिन याद रखिएगा शॉर्ट पोजीशन के लिए लेना है, क्योंकि मार्केट ये जो एरिया है पूरा फंसा हुआ है, ठीक है। इतना हम लोग समझ गए। अब देखिए, आप आप सोच रहे हो कि ये मैंने जो आ, मार्किंग की है ये मैंने कैसे किया है दोस्तों, तो बहुत सिंपल है दोस्तों, आपको कुछ करना नहीं है। आपको सबसे पहले आ जाना है ऑप्शन चेन पे, और ऑप्शन चेन पे आप यहाँ पे खोल दीजिए। अभी हम लोग सबसे पहले निफ्टी का ही देख लेते हैं कि निफ्टी में हम लोग इसको कैसे मार्किंग करेंगे। तो देखिए मार्केट है सो चल रहा है अभी तीन सौ के आसपास में। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्केट को चढ़ाने वालों वालों की संख्या एक लाख इक्यावन हज़ार पाँच सौ सोलह है और उसी तरह से इधर एक लाख सत्तावन हज़ार दो सौ सड़सठ है। तो भाई यहाँ का जो क्वांटिटी और यहाँ का जो क्वांटिटी लगभग लगभग सेम है, इसलिए यहाँ पे मार्केट ज़्यादा देर तक फंसा हुआ है है ना। यहाँ पे मार्केट ज़्यादा देर तक फंसा हुआ है। और मार्केट ना दोस्तों, अगर देखो कब मार्केट नीचे आएगा, जब ऊपर से धकलने वालों की संख्या, गिराने वालों की संख्या ज़्यादा होगी। तो आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो कि कहाँ पे ऐसा है जहाँ पे मार्केट को गिराने वालों की संख्या ज़्यादा है और मार्केट को चढ़ाने वालों की संख्या कम है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये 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 जो साइड है ना दोस्तों, ये ये साइड यहाँ पे देख, यहाँ पे देख रहे हो, आ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कॉल लिखा हुआ है। कॉल मतलब ये हो गया मार्केट को गिराएंगे, ये क्या करेंगे, गिराएंगे, ठीक है, गिराएंगे ये मार्केट को और ये उठाएंगे, ठीक है, ये क्या करेंगे, उठाएंगे। तो इधर देखो आप कहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग बैठे हुए हैं जो मार्केट को गिराने पे लगे हुए हैं। तो यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे अभी मार्केट है, इससे ऊपर जाओगे तो देखिए यहाँ पे एक लाख तेईस हज़ार लोग हैं और इसी के सीध में इधर आ जाओ आप, ठीक है, तो इधर दो लाख चौवन हज़ार लोग हैं। मतलब कि यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ से मार्केट को गिराने से ज़्यादा उठाने वाले लोग हैं। तो क्या यहाँ पे मार्केट गिरेगा, नीचे और जाएगा क्या? नहीं जाएगा ना भाई, यहाँ से मार्केट को लोग होल्ड कर लेंगे, ठीक है। इसीलिए आप कह सकते हो कि 200 पर 18,200 पर मार्केट को उठाने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा है। तो यहाँ पे मार्केट जब आएगी, वहाँ मार्केट जब गिरेगी 18,300 से नीचे जाना शुरू करेगा, तो यहाँ पे मार्केट को ये लोग रोकने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा कि सबसे ज़्यादा मार्केट को लोग तभी रोक पाते हैं जब गिराने वाले से ज़्यादा उठाने वालों की संख्या पाँच गुना हो, ठीक है। लगभग लगभग चार से पाँच गुना होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इससे नीचे आप जाओ तो यहाँ पे देखिए क्वांटिटी ज़्यादा है, यहाँ एक लाख अंठावन हज़ार है और इसी के सीध में दोस्तों यहाँ पे देखो बयालीस हज़ार है। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा, कौन सा, अठारह हज़ार एक सौ का, ठीक है। ये अठारह हज़ार एक सौ का इम्पोर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा क्योंकि यहाँ पे तीन गुना लोग हैं, है ना। तो मार्केट अगर गिरती भी है तो अठारह हज़ार एक सौ तक गिरेगा और इसके बाद यहाँ से मार्केट रिटर्न होने के ज़्यादा चांस है। इसके बजाय हो सकता है अठारह हज़ार दो सौ का लेवल तोड़ दे और अठारह हज़ार एक सौ तक चला जाए। उसी तरह से ये हो गया मार्केट के उठाने वालों उठाने वाला लोगों के लिए। और अब हम लोग देखेंगे कि मार्केट को गिराने वालों की संख्या कहाँ पे ज़्यादा है, ठीक है। तो नीचे आते हैं हम लोग।
देखिए अभी हम लोग क्या सीखे कि जो पुट जो ये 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 जो कॉल साइड है, ये मार्केट को क्या करेंगे, गिराएँगे। क्या करेंगे, गिराएँगे। और ये जो पुट साइड है ये मार्केट क्या करेंगे, ये मार्केट को उठाएँगे, है ना, उठाते हैं। तो आप यहाँ पे देखो कि मार्केट को गिराने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा कहाँ है। देखो देखो अब यहाँ पे देख रहे हो अठारह हज़ार पाँच सौ के लाइन में यहाँ पे दो लाख लोग बैठे हुए हैं, जो मार्केट को चाहते हैं कि ये मार्केट इतना ऊपर से इससे ऊपर नहीं चढ़े, यहाँ से गिर जाए, ठीक है। यहाँ दो लाख लोग बैठे हुए हैं, इसी के सिर में आप देखो यहाँ पे कितने लोग बैठे हुए हैं, तीस हज़ार आदमी बैठे हुए हैं। क्या लगता है ये मार्केट को चढ़ चढ़ा पाएँगे या ये गिरा पाएँगे? यही ना गिराएँगे। तो यहाँ तक मार्केट हो सकता है, अगर यहाँ तक मार्केट आती है तो यहाँ से धड़ाम से मार्केट वापस नीचे गिरना शुरू हो जाएगी, अठारह हज़ार चार सौ पचास, अठारह हज़ार चार सौ, अठारह हज़ार तीन सौ पचास ऐसे गिरना स्टार्ट हो जाएगा। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया। और इससे भी छोटा सपोर्ट थोड़ा सा देखना है कहाँ पे मार्केट फंस सकती है। तो आप देख सकते हो कि अठारह हज़ार चार सौ का जो लेवल है, यहाँ पे गिराने वालों की संख्या कितनी है, अठारह हज़ार सॉरी एक एक लाख चौवन हज़ार एक सौ बासठ है, जबकि इसी के सीध में इधर कितना है, छत्तीस हज़ार है। तो आप देख सकते हो उठाने वालों की संख्या छत्तीस हज़ार है और गिराने वालों की संख्या एक लाख चौवन हज़ार है। तो क्या मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी? नहीं जा सकती ना। अगर जाती भी है तो ये अठारह हज़ार पाँच सौ में बहुत तेज़ी से गिरना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं इसको आ, लाइट जोन मानता हूँ या फिर स्ट्रॉन्ग मानता हूँ और इसको स्ट्रॉन्गेस्ट मानता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, यहाँ से ऊपर जा ही नहीं सकती, मतलब इधर अठारह हज़ार पाँच सौ पचास से ऊपर जा ही नहीं सकती, ठीक है। तो ये लेवल समझ में आ गया कैसे हम लोग वहाँ पे मार्किंग करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो है ना अठारह हज़ार पाँच सौ, तो यहाँ पे आप मुझे ले जाओ, आप चलोगे जब निफ्टी के चार्ट पे, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे मार्क करा है अठारह हज़ार चार सौ चालीस के आसपास, यानी कि पाँच सौ के आसपास यहाँ पे मैंने मार्क किया। यहाँ पे मार्केट बहुत स्ट्रॉन्ग है, देख रहे हो। यहाँ पे जब मार्केट आया था पिछला बार कितना भयानक गिरा था, है ना। यहाँ से मार्केट देख रहे हो गिरा था, तो पता चल गया ना कि कैसे कहाँ से मार्केट गिर सकता है, कहाँ से मार्केट उठ सकता है। सेम इसी तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है, जाना है बैंक निफ्टी में। अब बैंक निफ्टी में जो मैंने जो मार्किंग करा है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो इसी तरह से आप ऑप्शन चेन खोल लेना और यहाँ पे जाने के बाद आप ऊपर में यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना बैंक निफ्टी, ठीक है। बैंक निफ्टी सेलेक्ट कर लिया हम लोगों ने। अब यहाँ पे आप देखो कि मार्केट अभी कहाँ है दोस्त, यहाँ पे जो मार्केट है, मार्केट अभी चल कहाँ पे रही है, मार्केट चल रही है लगभग अठारह हज़ार नौ सौ के आसपास में चल रही है, है ना। सॉरी, ओफो, ऑप्शन चेन, यहाँ पे बैंक निफ्टी करना है। और ध्यान रहे हम लोगों को हमेशा अगली एक्सपायरी ही देखनी है। अगली एक्सपायरी हमारी 25 तारीख को है तो 25 तारीख को ही सेलेक्ट करेंगे, है ना। अब आप यहाँ पे आ जाओ कि मार्केट चल कहाँ पे रही है। मार्केट अभी चल रही है इस आसपास में, है ना, यहाँ पे चल रही है तैंतालीस हज़ार नौ सौ के आसपास। अब आप देखो कि अभी हम लोग क्या सीखे थे कि जो पुट कॉल साइड वाले हैं ये मार्केट को गिराएंगे, जी फोर गिराएंगे, और ये जो पुट साइड वाले हैं ये मार्केट क्या करेंगे, उठाएंगे, यू यू मतलब उठाएंगे, ठीक है, ये आप याद रख याद, याद रखना। अब आपको देखना है कि उठाने वालों की संख्या सबसे अधिक कहाँ है, ठीक है। तो मार्केट जहाँ पे कमज़ोर पड़ेगी, जहाँ पे मार्केट कमज़ोर पड़ेगा, कमज़ोर कब पड़ेगा, जब मार्केट नीचे आना शुरू होगा। तो मार्केट अभी है तैंतालीस हज़ार नौ सौ पे, तो नीचे कब जाएगा मार्केट, जब इधर जाना शुरू करेगा, तैंतालीस हज़ार आठ सौ, तैंतालीस हज़ार सात सौ, तैंतालीस हज़ार छः सौ, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ। तो आप देखो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पे मार्केट के उठाने वाले की संख्या एक लाख बीस हज़ार है, ठीक है। और तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पे मार्केट को गिराने वालों की संख्या कितनी है, बावन हज़ार है। तो आप बताओ गिराने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा है या उठाने वालों की संख्या ज़्यादा है? जाहिर सी बात है कि उठाने वालों की संख्या ज़्यादा है, इसीलिए तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पे एकदम मस्त वाला सपोर्ट मिलेगा आपको। देखो मैंने यहाँ पे मार्क किया है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छः सौ के आसपास, भयानक वाला यहाँ पे, सॉरी इधर, आहा, इस एरिया में देखो मैंने मार्किंग करा है कि यहाँ पे मार्केट को उठाने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है, ठीक है। उससे भी भयानक आपका देखना है कि इस अगर मार्केट गलती से तैंतालीस हज़ार पाँच सौ को तोड़ दे, ठीक है, तो मार्केट कहाँ जा सकती है? तो मार्केट तैंतालीस हज़ार पाँच सौ को मान के चलिए कि मार्केट इसको तोड़ दे तो कहाँ तक जा सकती है भाई? इसके नीचे आप चले जाओ तो देखो ज़्यादा संख्या कहाँ है, एक लाख यहाँ इस, इस एरिया में एक लाख जनसंख्या उठाने वालों की है, ठीक है। ये उठाने वाली संख्या कितनी है, एक, एक लाख तेईस हज़ार है, कितना पे है, तिरपन, ओ सॉरी तैंतालीस हज़ार पे, और गिराने वालों की संख्या तेईस हज़ार है मात्र। तो यहाँ पे भी बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मार्क कर रखा है, ठीक है। स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट तैंतालीस हज़ार पे मार्क कर रखा है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं फिर से, देखिए ये तो हो गया सपोर्ट का बात। अब हम लोग ऊपर आते हैं रेजिस्टेंस में। तो देखिए मैंने चवालीस हज़ार छः सौ पे स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस बनाया। क्यों बनाया भाई? तो तैंतालीस हज़ार छः सौ पे आना जरा, तैंतालीस हज़ार छः सौ पे आना जरा, कहाँ है, यहाँ है, सॉरी चवालीस हज़ार छः सौ आना है ना मैं, चवालीस हज़ार छः सौ पे आना जरा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट को उठाने वालों की संख्या कितनी भाई, या छः सौ क्या पाँच सौ ही ले लो। यहाँ पे उठाने वालों की संख्या कितनी है, एक लाख सात हज़ार। ये मार्केट को गिराने वाले हैं, ठीक है जी। इधर कॉल साइड गिराने वाले, है ना। यहाँ पे गिराने वालों की संख्या तैंतालीस चवालीस हज़ार पाँच सौ की कितनी है, एक लाख सात हज़ार, जबकि उठाने वालों की संख्या कितनी है, छः हज़ार। क्या ये छः हज़ार लोग सकेंगे उसको क्या? नहीं ना, ज़ाहिर सी बात है ये आराम से मार्केट को नीचे धकल देंगे, है ना। ये सबसे इम्पोर्टेंट सपोर्ट हो गया। और कहाँ पे दिख रहा है वैसा, ठीक है, तो आप देख सकते हैं चवालीस हज़ार पे तो इक्वल इक्वल है, यहाँ पे तो काम बनेगा नहीं। तो सबसे इम्पोर्टेंट सपोर्ट बोलोगे तो चवालीस हज़ार पाँच सौ पे है। इसके अलावा बात करोगे कि गिराने वालों की संख्या कहाँ पे ज़्यादा है, तो आप देख सकते हो कि इस इलाके में पचासी हज़ार है। कौन सा इलाका है ये? चवालीस हज़ार दो सौ का है, और इधर है बारह हज़ार। क्या लगता है ये बारह हज़ार लोग मार्केट को उठा देंगे क्या? गिरा देंगे ना भाई, ये लोग ज़्यादा भारी हैं, तो यहाँ से मार्केट गिर जाएगा। तो यहाँ पे देखो मार्केट को मैंने जो मार्क करा है यहाँ पे, तो 200 के आसपास मैंने मार्किंग करी होगी एक, है ना। यहाँ पे देख सकते हो 200 के आसपास मैंने एक मार्किंग करी है कि यहाँ पे मार्केट जाएगी तो ये लोग मार्केट को नीचे गिरा देंगे, है ना। तो हो सकता है कि कल जब मार्केट इस आसपास खुलेगी, मान के चलो यहाँ पे है, और मार्केट मार्केट कल आ, इस आसपास इस लाइन को मतलब कि तैंतालीस हज़ार को काट के और इस आसपास खुल जाए, ठीक है, इस आसपास एकदम खुल जाए, तो यहाँ पर जाएगी मार्केट और इससे टकरा के नीचे आना शुरू कर देगी, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही मार्केट आएगी इस जोन में तैंतालीस हज़ार दो दो सौ के आसपास, तो हम लोगों को फट से पुट साइड घुस जाना है। अगर इसी के अपोजिट ऐसा हो जाए भाई, ठीक है, इसी के अपोजिट अगर ऐसा हो जाए कि मार्केट इधर खुल जाए, ठीक है, इस लाइन को तैंतालीस हज़ार छः सौ काट के नीचे आ जाए, तो जैसे ही ये तैंतालीस हज़ार चार सौ के एरिया में आएगा तो यहाँ से मार्केट को क्या करेगा लोग, धकल के ऊपर की ओर भेजेगा। तो हम लोगों को किधर जाना है, कॉल साइड जाना है, ठीक है, कॉल साइड घुस जाना है और हमें प्रॉफिट बुक कर लेनी है अपना, है ना। तो याद रखिएगा जब भी आप एंट्री लेते हो ना दोस्तों, तो मार्केट जिस प्राइस पे चल रही है, जैसे अभी मार्केट चल रही है तैंतालीस हज़ार आठ सौ बाईस के आसपास चल रही है, तो तैंतालीस हज़ार आठ सौ के सबसे नज़दीकी नंबर कौन सा होगा, तैंतालीस हज़ार आठ सौ होगा या तैंतालीस हज़ार नौ सौ होगा? तो तैंतालीस हज़ार आठ सौ होगा। तो हमेशा मार्केट को आप उसी रेंज पे लो जो उसके क्लोज है, तो आपको प्रॉफिट ना ज़्यादा होना है, ठीक है। इसी को बोला जाता है क्लोजिंग नंबर, या फिर आप इसको बोल सकते हो कि एटीएम पे हमने बाय कर लिया, ठीक है, तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो दोस्तों इतना ही आज के लिए काफ़ी है। इसी तरह से मैं रोज़ रोज़ वीडियो डालूंगा, आप मेरे इस चैनल पे बने रहना, देखना आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। वीडियो अगर लंबा हो जाएगा कल से मैं वीडियो को थोड़ा छोटा करने की कोशिश करूंगा और जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को मेरा लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मैं ना दोस्तों ये जो मैंने चार्ट बना रखा है इसी के आधार पे मैंने अपने इस Telegram ग्रुप पे पेपर ट्रेड के लिए स्टडी देता हूँ। आज भी मैंने दे रखा था और इम्पोर्टेंट सपोर्ट और लेवल में ग्रुप में भेज देता हूँ। तो पेपर ट्रेड के लिए मैंने यहाँ स्टडी देखो देख सक दे सकते हो। आज कुछ खास रहा नहीं, बीस तीस पॉइंट चालीस पॉइंट का आज टारगेट मिला था। उसके बाद मैंने एग्जिट करने के लिए कहा दिया था क्योंकि मैंने बैंक निफ्टी का दिया था ना, बैंक निफ्टी का दिया था मैंने, तो उसका हमको उचित नहीं लग रहा था मार्केट, तो बहुत फंसा हुआ था मार्केट, इसलिए मैंने निकलने के लिए बोल दिया था। तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आपको बहुत सारा चीज़ सीखने के लिए मिलेगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा दोस्तों। याद रखिएगा मेरे चैनल का नाम है ग्रीन मार्केट, ठीक है। इसमें भी मेंबर कम है, आप ही लोग पहला मेंबर बनोगे, तो आप ही लोग की सहायता से मैं अपना ग्रुप को बढ़ाऊंगा दोस्तों, और आप लोग का प्यार बना रहेगा तो मैं बहुत आगे जाऊंगा और आप सबों को भी बहुत सारी चीज़ें सिखाता रहूँगा, ठीक है। तो तब तक के लिए आ, मिलते हैं कल आप लोगों से, और तब तक के लिए बाय, और फिर से राधे राधे दोस्तों।